नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत करते हैं आपके अपने चैनल में। माता लक्ष्मी का एक ही उपाय आपके प्रतिष्ठान, नौकरी, व्यापार में उन्नति प्रदान कर सकता है। आज के वीडियो में हम आपको जानकारी दे रहे हैं चीनी, सफेद तिल, गेहूं के आटे और काले तिल से धन वृद्धि और karj mukti का एक ऐसा टोटका बता रहे हैं जिसे आप आजमाएंगे तो निश्चित रूप से आपकी कमाई में भारी वृद्धि होगी। जी हाँ दोस्तों, यदि आप व्यापार, नौकरी से भारी धन कमाना चाहते हो और कर्ज से मुक्त होना चाहते हो तो आज का वीडियो आपको मालामाल बना देगा। जी हाँ दोस्तों, हर इंसान की इच्छा होती है कि धन और कमाई बढ़ती रहे और वो खूब मेहनत करता है कमाई बढ़ाने के लिए, अपना दिमाग दौड़ाता रहता है। इसके बावजूद उसे आशातीत सफलता नहीं मिलती है। इसके बाद वह हताश हो जाता है। आज हम आपको एक खास उपाय बता रहे हैं जिसे आजमाने के बाद सफलता अवश्य मिलेगी आपको और घर में धन धान्य समृद्धि में भारी वृद्धि होगी। यूं तो लोग टोटकों से नकारात्मकता भाव मन में लाते हैं, लेकिन वास्तव में सदियों से चली आ रही परंपरा से देवताओं को प्रसन्न करने के लिए और उनसे वरदान प्राप्त करने के लिए इन टोटकों का पूजा का स्वरूप ही माना जाता है। यदि आप धन वृद्धि, व्यापार वृद्धि करना चाहते हो, कर्ज से मुक्त होना चाहते हो तो आज का उपाय जरूर करें। वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी दर्शकों से अनुरोध करते हैं, यदि आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को चालू करें जिससे चैनल के वीडियो आप तक तुरंत पहुंचते रहें। ये गुरुवार के दिन ये उपाय करना चाहिए, आप शुक्रवार के दिन भी कर सकते हो, जब भी आपको समय हो, गुरुवार शुक्रवार किसी भी दिन कर सकते हो। इसके लिए सुबह नित्य क्रम से निवृत्त होकर सवा सौ ग्राम सफेद तिल यानी 125 ग्राम सफेद तिल, 125 ग्राम चीनी, 125 ग्राम ही भीगे हुए मूंग जो पहले से भिगो के रख लें, 250 ग्राम गेहूं का आटा और एक मुट्ठी काले तिल चाहिए। इन सारी सामग्री को लेकर अच्छी तरह से मिक्स कर ले, मिला लें और साफ पानी से अच्छी तरह से गूंथ ले। बाद में गूंथी हुई सामग्री से चार समान वजन के माने समान बराबर बराबर पेड़े जैसे बना ले, जैसे पेड़े होते हैं पेड़ा बना ले, चारों चार पेड़े बना ले। अब इन चार पेड़ों को एक थाली में रख दें और थाली में इन चारों पेड़ों को अंगुली से गड्ढा बना ले, चारों पेड़ों में गड्ढा बना ले और इन गड्ढों में काले तिल भर दें। कार्रवाई करने के बाद, ये क्रिया करने के बाद इस थाली को लेकर पूरे घर में चक्कर लगवाएं और बाद में घर के मंदिर में माता लक्ष्मी की प्रतिमा के आगे रख दें और नित्य पूजा पाठ करें और धूप बत्ती दिखाएं। आप माता लक्ष्मी से व्यापार, नौकरी में उन्नति की कोई भी अपनी मनोकामना सिद्ध होने की प्रार्थना करें और karj mukti की प्रार्थना करें, कोई भी बाधा हो उसे दूर हटाने की प्रार्थना करें। ये क्रिया पूर्ण होने के बाद जब आप घर से निकले काम जाने के लिए, नौकरी पर जाने के लिए घर से निकले तो ये चारों पेड़ों को अपने साथ गुप्त रूप से ले जाएं और किसी भी गाय को खिलाते हुए अपने कार्य पे जाएं या नौकरी पर जाएं।
ये प्रयोग गुरुवार शुक्रवार को इसी तरीके से करते रहें। जब भी आपको संभव गुरुवार शुक्रवार इसी तरीके से करते रहें तो आप मानो या ना मानो आपके व्यापार में भारी उन्नति होगी, नौकरी में उन्नति होगी और तुरंत ही आपको karj se mukti मिलेगी। इस उपाय को आजमाने से बेरोजगार व्यक्तियों की बेरोजगारी चार शुक्रवार या चार गुरुवार के बाद दूर हो जाएगी, यानी उनकी बेरोजगारी दूर हो जाएगी और सारे कर्जों से मुक्ति मिल जाती है। इस उपाय से कोई और भी समस्या हो तो माता लक्ष्मी चार शुक्रवार के बाद जरूर पूर्ण करती हैं। कमेंट बॉक्स में जय लक्ष्मी माँ जरूर लिखें। इसी के साथ हम आज के वीडियो से विराम लेते हैं। जय राम जी की।